एक गुड न्यूज़ आई है जी, जितने भी तमाम इंडियन फैंस हैं, क्योंकि लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे कि जब से खिलाड़ियों का एक वीडियो वायरल हुआ था मेलबर्न में एक रेस्टोरेंट में खाना खाते हुए, उसके बाद से काफ़ी सारे सवाल उठने लग गए थे कि क्या भारतीय खिलाड़ियों ने प्रोटोकॉल को तोड़ा है, क्या जो ये पाँच खिलाड़ी हैं क्या ये सिडनी टीम के साथ ट्रैवल करेंगे कि नहीं। तो मैं आपको ये अपडेट दे दूं कि आज सुबह भारतीय खिलाड़ियों खिलाड़ियों का जितने भी पूरा जो कंटिंजेंट है खिलाड़ियों का, साथ में जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं, कोच रवि शास्त्री हैं, सभी का आज कोविड टेस्ट हुआ और सभी की रिपोर्ट कोविड नेगेटिव आई है, जिसके बाद इंडियन टीम आज मेलबर्न से सिडनी के लिए रवाना हो चुकी है। यानी अगर हम बात करें लगभग एक से डेढ़ घंटे में इंडियन टीम सिडनी पहुंच जाएगी और कल से इंडियन टीम तीसरे टेस्ट मैच के लिए मैदान पर हमें प्रैक्टिस करती हुई नजर आएगी। तीसरा टेस्ट मैं आपको बता दूं सात जनवरी से शुरू होना है, जिसके लिए कल जो मेलबर्न में भारतीय टीम का प्रैक्टिस सेशन था वो बारिश के कारण रद्द हो गया था। तो अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कंट्रोवर्सी कब शुरू हुई थी। देखिए मैं आपको बता दूं लगभग तीन दिन पहले भारतीय टीम के खिलाड़ी Rohit Sharma, Shubman Gill, rishabh pant, पृथ्वी शॉ और नवदीप सैनी का एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें वो एक रेस्टोरेंट में खाना खाते नजर आ रहे थे। जिस फैन ने ये वीडियो शूट किया था उन्होंने काफ़ी सारे मैसेजेस मैसेजेस उस वीडियो के साथ लिखे थे। उसमें उन्होंने ये तक लिखा था कि rishabh pant ने मुझे हक किया, rishabh pant ने मेरे से बात की। तो जिसके बाद cricket ऑस्ट्रेलिया की हम बात करें या ऑस्ट्रेलियन मीडियम मीडिया की हम बात करें, लगातार एक्टिव हो गए थे और वो ऐसे मतलब इंडियन टीम पे आरोप लगा रहे थे कि जो भारतीय खिलाड़ी हैं उन्होंने प्रोटोकॉल तोड़ा है, प्रोटोकॉल के जो नियम थे उनका उल्लंघन किया है। लेकिन जिसके बाद एक क्लैरिफिकेशन भी आया था cricket ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कि देखिए ये है कि बिल्कुल ये प्रोटोकॉल तोड़ा गया है और जो खिलाड़ी हैं उन्हें थोड़ा सा आइसोलेट किया जा रहा है। जितने भी जो पांच खिलाड़ी थे जो इस वीडियो में नजर आए थे उन्हें लगभग तीन से चार दिन के लिए आइसोलेट कर दिया गया था। लेकिन जिस तरीके से मैंने अभी आपको बताया कि आज सुबह सभी खिलाड़ियों का कोविड टेस्ट हुआ जिसमें सभी खिलाड़ी कोविड नेगेटिव पाए गए, जिसके बाद आज भारतीय खिलाड़ी Rohit Sharma, Shubman Gill सभी सिडनी के लिए रवाना हो चुके हैं। सात जनवरी से सिडनी में तीसरा टेस्ट मैच शुरू होना है। और जब देखिए क्या होता है ऑस्ट्रेलिया में, क्या होता है जब भी ऑस्ट्रेलियन टीम हार रही होती है या जब टेस्ट मैच में उनका जो प्रदर्शन हो अच्छा नहीं होता तो ऑस्ट्रेलिया की जो मीडिया है वो लगातार ये कोशिश करती है कि जो सामने की वाली टीम है, जो गेस्ट टीम है, उसके ऊपर किसी ना किसी तरीके से आरोप लगाए जाएं, कुछ कंट्रोवर्सी क्रिएट की जाए। देखिए कोई पहला मौका नहीं जब ऑस्ट्रेलिया दौरे में भारतीय जो खिलाड़ी हैं वो फैंस हमें इंटरेक्ट करते नजर आए। इससे पहले जब ओडीआई सीरीज और टी ट्वेंटी सीरीज चल रही थी उस दौरान भी कप्तान विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, केएल राहुल की हमने काफ़ी ऐसी तस्वीरें देखी थी जिसमें वो फैंस से इंटरेक्ट करते नजर आए थे। देखिए ये तो बहुत ही क्लियर हो चुका था कि जब आपने फैंस को भी अलाउड कर दिया और जो खिलाड़ी हैं अपने होटल से बाहर जा रहे हैं, वो घूम रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, तो ये थोड़ा चीज़ें क्लियर थी कि अब आप अलाउड हैं बाहर जाने के लिए। और शायद तभी जो भारतीय खिलाड़ी उस लंच पे गए या डिनर पे गए वो तभी गए होंगे कि जब आपको परमिशन मिली होगी। तो एक कॉन्ट्रोवर्सी एक क्रिएट करने की कोशिश की गई थी क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम भी ये जान रही है कि इंडियन टीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत है और अब Rohit Sharma भी इस टीम के साथ जुड़ गए हैं, तो ये टीम और ज़्यादा मजबूत हो गई है। तो शायद जो तीसरा टेस्ट मैच है उसमें ऑस्ट्रेलिया को मुंह की खानी भी पड़ सकती है। तो शायद यही जो तमाम कोशिशें ऑस्ट्रेलिया मीडिया करती है कि किसी ना किसी तरीके से जो सामने जो टीम है उसको थोड़ा सा दबाया जाए, उसको थोड़ा नीचे लगाया जाए, जिससे उनका जो परफॉर्मेंस है उस पर भी असर पड़े। लेकिन जो भारतीय टीम मैनेजमेंट की तरफ से एक बयान आया जिसमें साफ किया गया, देखिए जो हमारी टीम है वो बिल्कुल भी जो बाहर ये सब बातें चल रही हैं उस पर बिल्कुल नहीं ध्यान दे रही और जो हमारी टीम का पूरा फोकस है वो सिर्फ और सिर्फ Sydney टेस्ट पर है।